आप सभी लोग कभी ना कभी ब्यारी जी मंदिर तो आई होंगे और आप सभी ने ब्यारी जी के दिर्शनों का आनंद तो लिया ही होगा लेकिन क्या आप सभी को पता है कि ब्यारी जी कैसे प्रकट हुए थे ब्यारी जी के प्रकट होने की क्या कता है तो चलिए आज मैं आप सभी को बिहारी जी के प्रकटोनी की कथा सुनाऊंगा और मेरी आप सभी से गुजारिश है कि इस वीडियो को प्लीज पूरा देखिएगा तबी आपको इस कथा में आनंद आएगा तो चलिए बिहारी जी का नाम लेकर कथा को प्रारंब करते हैं कुझ बिहारी श्री हरिदास श्यामा प्यारी कुझ बिहारी जैजै श्री हरिदास दुलारी आप सभी को पताई होगा कि हमारे स्वामी हरदास जी अलीगड के एक गाउं में रहते थे जिसे अब हर्दास पुर नाम से जाना जाता है हर्दास जी अपने सभी सांसारिक मुहों को त्याग कर यहां व्रिंदावन आये थे और उनके संगसंग उनके भाई गुविन जी का बेटा विठल विपुल जी भी उनके साथ साथ चले गए थे व्रिंदावन पहुँचकर उन्हें यमना जी को पार करके उसके केनारे पर ही साधनारत हो गए जहां पर आज निद्वन राज उपस्तित है निद्वन में स्वामी हरदाश जी अपने तानपुरा के संगीत से कनाया की अराधना करते थे और जब भी स्वामी हरदाश जी अपने संगीत में लीन हो जाया करते थे तो उन्हें जुगल जोडी सरकार के दर्शन होते थे वह दर्शनों में ऐसे खुजाते थे कि उन्हें की आसपास क्या हो रहा है उन्हें पता ही नहीं रहता था वह दर्शनों के आनंद में ही खुई रहते थे स्वामी जी एक निकुंज के द्वार पर बैट कर अपने संगीच से कनहिया को रिजाते थे और वह निकुंज आज निद्वन में रंगमहल के नाम से जाना जाता है वही पर स्वामी हरदाश जी बैटकर संगी से अपने कनहिया को रिजाया करते थे एक दिन विठल विपुल जी के मन में एक प्रश्ण उठा कि स्वामी जी का संगीत किसके लिए समर्पित है इसी प्रश्ण के साथ एक प्रश्ण और भी चुड़ा था कि स्वामी जी जिस निकुंज के द्वार पर बैटकर संगीत की रागिनी छेटते हैं उसके भीतर कौन विराजमान है जिससे वहाँ एक आंध में बाते भी करते रहते हैं विठल विपुल जी ने अनेक बार उस निकुंज के अंदर देखा किन्तों उनहें अंधिरे के अतिरे कुछ और नहीं दिखाये दिया एक दिन तो वहाँ उसके अंदर खूमके भी देख के आए लेकिन उन्हें वा खुछ नहीं मिला इस संबंद में विठल विपुल जी ने जगनाज जी से भी पूचा उनों ने कह दिया कि स्वामी जी की लीला स्वामी जी ही जाने देख नहीं रहे हो यहां पर सारे रंग धंग निराले हैं इसी बीच मार्गशीश मा की पंचमी पर विठल विपुल जी का जनम दिन आया उस दिन स्वामी जी ने विठल विपुल जी को अपने पास बुलाया और कहा कि आज तुमारा जनम दिन है आज मैं तुमें कुछ सोगात देना चाता हूँ तो विठाल विपुल जी बोले कि स्वामी जी मेरे को सौगात नहीं चाहिए आप तो राधा कृष्णी के दर्शनों का आनंद लेते हैं लेकिन इस कल्योग में बाकी कई लोग हैं जो राधा कृष्णी के उन दुरलब दर्शनों का आनंद लेना चाहते हैं तो उन दुरलब स्वामी जी के नेत्र मुग्द हो गए स्वामी जी का हाथ तानपुरे पे था और वहां पर बेटे सभी लोग विमुग्द हो गए थे वहां ऐसा कोई नहीं था जो स्वामी जी के संगीत के रस्मेंट ना डूबा हो संगीत के स्वरों के आरोह के साथ सभी ने अपनी अंदरिक अदबुत प्रकाश का अनुभव किया तभी आकाश में बिजली कड़कने लगी और वर्षा होने लगी तभी एक अदबुत प्रकाश प्रकट हुआ और वहां प्रकाश भढ़ने लगा तभी जुगल जोडी सरकार हाथ थामे हुए प्रकट हुए वहाँ पर उपस्ते सभी लूग मुस्कुराते हुए जुगल-जोडी सरकार and शामके दर्शनों में ही खोगये जुगल-जोडी सरकार के दर्शन करके स्वामी जी गाने लगे मायरी सहज जोरी प्रकट भही जू रंग की गौर शाम घन दामिनी जैसे प्रतम हूँ होती अबहू आगे हूँ रही नटरी है तैसे अंग अंग की उजराई सुदराई चतुराई सुन्दरता ऐसे श्री हरिदास के स्वामी शामा कुंज भ्यारी सम वैसे वैसे गीत के समाप्त होते ही राधा रानी बोली नलिते तुमारी इच्चा पूरी हो इसलिए अब हम इसी रूप में आ उपस्तित रहेंगे फिर स्वामी जी थोड़ा चिंतित होकर बोले कि हे प्राण धर निकुंज के बाहर आपकी सेवा कैसे होगी विश्नु, शिव, इंद्र, आदी सभी देवताओं की सेवा का तो वैदिक विधान है तबी जुगल जोड़ी सरकार मुस्कराते होए बोले सेवा तो लाड़ प्यार की होगी समझ गए फिर हरिदाश जी निशिन्त होकर बोले कि प्रभु मेरी एक और प्रातना है मैं आपके अलग-अलग सेवा तो नहीं कर पाऊंगा और राधा राणी का इतना सोंदर इतना तेज है कि जगत की आँखें देख नहीं पाएंगी तो आप दोनों एक ही रूप हो जाईए ताकि मैं आप दोनों की सेवा एक साथ कर सकूं और जगत आपके इन दुरलब दर्शनों का आनन्द ले सके इतना कहते ही जुगल-जोडी सरकार एक हो गए एक प्राण दो देही राधा कृष्न दोनों से नहीं यानि बांके भ्यारी जी प्रकट हुए इसलिए आपने देखा होगा कि भ्यारी जी मंदिर में आधा कृष्न जी के रूप में श्रिंगार होता है और आधा राधारानी के स्वरूप में हमारे बांके भ्यारी जी में राधारानी और श्री कृष्न दोनों ही विराज माने लेकिन हमारे बांके बिहारी का रंग श्री कृष्णी की तरह ही सावला है बांके बिहारी के दर्शन करने से आपको राधारानी और श्री कृष्णी दोनों का ही आशिरवा साथ में प्राप्त होता है तो इस तरह बिहारी जी निधुवन में प्रकट होए थे और जिस जगह पर विहारीजी निदोन में प्रकट हुए थे अब आप सबी लोग उस जगह के तर्शनों का आनन्द लीजिए ये है बांके विहारीजी की प्रकट स्थली यहीं पर बांके विहारीजी प्रकट हुए थे अब आप सभी लोग ब्यारी जी की प्रकट स्थली पर मांसिक रूप से ढोग लगाईए और ब्यारी जी का आशिरवात प्राप्त कीजिए वैसे आप सभी को ये कथा कैसी लगी मुझे ये कथा सुनकर आनंद ही आ गया आप सभी को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा सो इस तरह मार्ट शीश महा की पंचमी पर बिहारी जी प्रकट हुए थे इसलिए इसे बिहार पंचमी कहा जाता है और इस दिन हमारे विठल विपुल जी महाराज का भी जनम दिन है यह दिन हमारे बिहारी जी मंदिल में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और स्वामी हरदाश जी निधवन से चित्रपट के स्वरूप में बेंड बाजा जाकी के साथ बिहारी जी को बधाई देने भी आते हैं ये दिन बिहारी जी मंदिर में बहुत ही धुमधाम से मनाया जाता है तो मैं आप सभी को बिहार पंचमी की भी वीडियो जरूर दिखाऊंगा और आगर आप सभी लोग उन द्रश्यों का आनंद लेना चाते हैं तो हमारी चैनल को सस्क्राइब कीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और मैं मिलता हूँ आप सभी से अपनी अगली वीडियो में रादे रादे जै विहारी जी की